आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बज प्रशन की फोड़ो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें Hello students, यहाँ पर question दिया गया है कि पारम पर एक विद्युत्युम्बकी या सिद्धान्त की अनुसार रधरफोड परमाण द्वारा कुछ सर्जित स्पेक्ट्रम होगा खीक है, तो हम आप पर एक पर बार उठरफोड परमाण द्वारा उसके बारे में बत्त करनेएं देखें यहाँ पर एक आधरफोड थे उन्होंने बताया था कि यह अतामिक मॉड़े जो था वह कैसा होगा अधरफोड ने कहा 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 था यह बात प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं थी और यह बात गरत पाई के थी बात में उन्होंने कहा है कि सरत उद्सरजन होगा और जो एलेक्ट्रॉन है क्योंकि जो एलेक्ट्रॉन है वहां लगातार उर्जा को उद्सरजित करेंगे यह रधररपोड का स्टेट्मेंट था उद्सरजित करेंगे ठीक है लेकिन ऐसा नहीं था क्योंकि सरत उद्सरजन नहीं था वहां पर प्राटिकली ऐसा नहीं था बाद में पाया गया कि जो उद्सरजन बाद में पाया गया देखी उद्सरजन यह पाया गया बाद में कि जो इस्पेक्ट्रम होता हो कैसा होता है लीनियर होता है लेकिन जो कहा यहां पर हमसे सिर्फ पूछा गया है कि रधर पॉड़ पर मान द्वारा उत्सर्ट स्पेक्ट्रम होगा, तो जो हमारा सही option होगा, वो होगा सद्थ उत्सर्जन स्पेक्ट्रम होगा, तो यह हमारा जो सही option है, option बर तीसरा है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि जो correct है, व को अब आप समझ गया होंगे, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, पक्षचरी से बारवी से लेकर, नीट IIT JE वो एडवांस के लेवल तक, एक करोड से जादा चात्रों का भरोज़ा, आज ही डाउनोट करें डाउटने आप या वच्चाप करें अपने सारे डाउट्स आप 4444 पर